Hello everyone, welcome back to my channel English with Shivaya Classes आज हम पढ़ेंगे English History का Renesha Moment जो की आपके उत्राखंड LTE grade के लिए भी helpful है जो LTE grade की 3rd unit का 1st topic है चलिए स्टार्ट करते हैं जो word Renesha है उसको सबसे पहले used और define किया था जूलिस मिकलेट ने अपने work इस्टोरी दिफ्रेंस जिसका मतलब होता है रिवर्थ मतलब Renesha का मतलब होता है रिवर्थ यानि की हर चीज का पुनरजन्म होना तो Renesha में जितने भी चीज थी उनका फिर से एक तरीके से रिवर्थ यानि रिवाइबल नया जन्म होँआ था तह रिवर्थ वाज एक cultural moment था जो स्टार्ट होँआ था 14 और 14 सैंचुरी से लेकर 17 सैंचुरी तक ये मतलब 14 सैंचुरी से लेकर 17 सैंचुरी तक ये चला था कुश्चन ये बन जाता है कि रेनेशा मुमेंट कब से स्टार्ट हुआ तो ये 14th century से स्टार्ट हुआ था ये स्टार्ट हुआ था इटली में और ये धीरे धीरे पूरे यूरोप में फैल गया था अब देखते हैं इसका historical background रेनेशा बेगिन विद दा कॉंकिस्ट ओफ कॉंटिनेपोल बाइदा टर्क्स ओन मेड 29 फॉर्टीन फिप्टी थी यानि जो रेनेशा है वो सुरू हुआ था Constantinople के कॉंकिस्ट के साथ में और तुर्क के द्वारा कब हुआ था 29 मई 1403 में बाद में ये लोग इटली चले गए जो तुर्क लोग थे वो इटली चले गए दीज स्कॉलर ये जो स्कॉलर थे तुक देयर ग्रीक एंड रोमन बुक्स एंड लिटरेचर विद देम जब ये तुर्क से इटली गए तो अपने साथ साथ अपने ग्रीक के और रोमन बुक्स एंड लिटरेचर को भी अपने साथ ले गए इट इंकरिस्ट इटैलियन स्कॉलर्स तु डिवोट दियर टाइम इन इस्टडी ओफ दीज बुक्स एंड लिटरेचर जो इटैलियन स्कॉलर्स थे उन्होंने जो ग्रीक और रोमन बुक्स एंड लिटरेचर अपने साथ ले गए थे उन्होंने इन बुक्स को पढ़ा और लिटरेचर को पढ़ा जो इटैलियन स्कॉलर्स थे जैसे पैटराज पैटराज टु इस्टडी फिलोसपी एंड रिटरेचर और पलाटो एरिस्टोटल सिस्टो वर्जिन एड ओवल्न ये इटैलियन स्कॉलर्स थे रिनेशा कौवर्ट ठी एज, जो रिनेशा मोमेंड था उसने तीन एजों को कवर्ट कर आ, उन तीन एजों की नाम है, ऐेलिजाबेथन एज, जैकोबियन एज, एंड कैरोलाइज, इन सब एजों को रिनेशा मोमेंड कवर करता है। डेवलप्मेंट औफ इंडविवलिज्म जो रिशंद्व मुमिन्ट था इसमें इंडविव ब्रविविश्म का डेवलप्मेंट हुआ जो एभ्री में वाज फ्री हरकोई फ्री हो गया जो चाहता था वो कर सकता था तरनेश में में अर्कलंच में एक नया चेंच ौर्ष स menor सब्सक्राइब है सबसे पहले उन्होंने indique a classical philosophy की रीटरीटर की और ार्ट की जहां तक कहले निवीज करी उन्होंने ट्रेवल में वे सियर्श में है वो इस यूनिवर्स का सेंटर है जो हीं मित आफ डैवलप किया था वो रोजर गेकर ने किया था कि human age का development किस ने किया रोजर बेकर ने किया था growth of trade and commerce इसमें trade और commerce का growth हुआ East और West में जो set किया गया था रेनेशा में रेनेशा genius रेनेशा के जो genius से अब हम उनके बारे में discuss करते हैं इसमें famous writers हुए, scientist हुए और artist हुए Leonardo da Vinci, ये एक Italian painter थे, कौन थे एक Italian painter आर्केटिस्ट, inventor and famous इनकी painting का नाम था The Mona Lisa, The Last Supper, ये इनकी famous painting थी अगर ये कुशन ये बनता है कि The Mona Lisa और last Supper किस की painting है, Leonardo da Vinci की Rene Discards, ये एक famous French philosopher थे और एक mathematician थे जिनको याद किया जाता है as the father of modern philosophy, जिनको modern philosophy के father के रूप में याद किया जाता है, Gallerio, ये Italian astronomer और engineer थे, copper nickels, mathematician and astronomers, माइकल लेंगो, इनको एक true Renesia के नाम से जाना जाता है, माइकल लेंगो कौन थे, एक true Renesia थे, Vinci, Vinci ने invention किया था, valid transform का, Vinci ने invention किया था, ये question भी important है, कि जो transform थी, valid transform थी, उसका invention किस ने किया था, Vinci ने, इसी तरह, इस age में हुए, दानते, पैटरा, शेक्षपियर, चौसर, राफिल, एसेक्टरा, ये था Renesia moment, इसके बारे में हमने discuss किया, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और सब्सक्राइब कीजिए, आज से हम जो उत्तरा खंड, L.T.Grade की जो सीरीज में हम, ये स्टार्ट करते हैं, मैं ये जो शार्ट, जो च।कर ऱौ के जो।क।